और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। साथ ही साथ ऑल का बटन दबा लीजिएगा।
तो गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे oppo reno 5 pro के बारे में। अगर oppo reno 5 pro देखा जाए तो आज लॉन्च हो गया है। वहीं पर अगर देखा जाए तो इस फोन में आप लोगों को कमाल के स्पेक्स देखने को मिलने वाली है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आप लोगों के लिए oppo reno कितना बेटर हो सकता है और इस फ़ोन में आप लोगों को क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं और ये फ़ोन आप लोगों के बजट में है भी या नहीं है, आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और ये फ़ोन कितना ज़बरदस्त हो सकता है या फिर कितना बेकार हो सकता है। तो सारी चीज़ें आपकी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारे इस वीडियो को अगर अभी तक शेयर नहीं किया तो जल्दी से शेयर कर दिए और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को मत भूलिएगा। oppo reno 5 pro की अगर बात करें तो ये जो फ़ोन है ये आप लोगों का लॉन्च हुआ है वही oppo reno 4 Pro के करीब करीब के प्राइस में। वहीं पर अगर देखा जाए तो Oppo 4 Pro भी आप लोगों का एक बहुत ही ऑसम फ़ोन था, लेकिन ये जो Oppo 5 Pro निकला है ये उससे भी ज़्यादा बेटर और उससे भी ज़्यादा बेहतरीन हो सकता है। अगर देखा जाए तो इस फ़ोन में आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी चीज़ मिलती है, वो है इसकी डिस्प्ले और इसका लुक और डिज़ाइन। 7.6 mm थिकनेस के साथ आप लोगों को ये फ़ोन मिलता है। उसके साथ आप लोगों का इसका जो वेट मिलता है वो मिलता है 173 ग्राम्स का, यानी कि आप लोगों का एक बहुत ही पतला और बहुत ही हल्का फ़ोन आप लोगों को मिलता है, जिससे कि ये फ़ोन आप लोगों के हाथ में बहुत ही अच्छा फील होता है। जब आप इस फ़ोन को लेते हैं तो आप लोगों को बहुत ही मज़ा मिलता है। वहीं पर अगर डिज़ाइन की बात करें तो आप लोगों का डिज़ाइन भी आप लोगों को इसमें बहुत ही अच्छा मिलता है। देखें कि बैक से देखने में कितना ज़बरदस्त लगता है, कितना ब्यूटीफुल लगता है। वहीं पर बैक में आप लोगों को यहाँ पर जो बैक पैनल मिलता है वो बहुत ही ऑसम मिलता है। आप लोगों को देखने में बहुत ही बेस्ट लगता है। यहाँ पर आप लोगों को ग्रेडियंट कलर जो मिलता है वो बहुत ही ऑसम लगता है। साथ ही साथ इस फ़ोन पे आप लोगों को ग्लास पैनल भी मिलता है बैक में। वहीं पर फ्रंट में आप लोगों को एक बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि कर्व एज डिस्प्ले होती है, जिसमें आप लोगों को बेजल लेस होता है या बॉर्डरलेस होता है। और अगर देखा जाए तो ये 6.5 इंचेस की एक बड़ी फुल एच डी डिस्प्ले होती है, जो कि एमोलेड डिस्प्ले होती है। फ़ोन को जब आप चलाएंगे तो आप लोगों को मज़ा ही आ जाएगा, बिल्कुल मक्खन और मलाई की तरह चलेगा ये फ़ोन। वहीं पर अगर देखें तो इस फ़ोन में आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोसेसर लाया गया है, जो कि एक 5G प्रोसेसर है। मीडियाटेक की तरफ से आप लोगों के लिए 1000 प्लस डायमेंसिटी वाला प्रोसेसर इस फ़ोन में लगाया गया है, जो कि एक 5G प्रोसेसर है। और ये प्रोसेसर बहुत ही पावरफुल एंड एफिशिएंट है। फर्स्ट इसी में यूज़ किया गया है सबसे पहले इस ही फ़ोन में। और देखा जाए तो ये प्रोसेसर बहुत ही कमाल का है। इसकी एन टी टू बेंचमार्क स्कोर भी बहुत ही ज़बरदस्त है। वहीं पर साथ में इसमें आप लोगों को आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है, जिससे कि ये फ़ोन बहुत ही ज़बरदस्त बन जाता है for gaming and other purpose.
अब अगर देखें तो इस फ़ोन में आप लोगों को डिस्प्ले भी बहुत ही ज़बरदस्त मिल रही है, साथ ही साथ प्रोसेसर भी बहुत ही औसम मिल रहा है। लुक तो उससे भी ज़बरदस्त आप लोगों को मिल रहा है। बाकी अगर यहाँ पर बात करें कैमरा परफॉर्मेंस की तो आप लोगों को कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त मिलती है। बैक से भी आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस मिलती है। इस फ़ोन में आप लोगों को बहुत ही अच्छा सेंसर यूज़ किया गया है और फ्रंट में आप लोगों को बहुत ही अच्छा सेंसर देखने को मिलता है फॉर सेल्फी। लाइट अगर देखा जाए तो आप लोगों को बहुत ही अच्छी इसमें लाइटनिंग मिलती है जब आप रात वगैरह में एआई फीचर इसका यूज़ करते हैं, और जब आप बिना एआई फीचर्स के इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों को पता लग जाएगा कि इस फ़ोन में आप लोगों को कितना डिफरेंस देखने को मिलता है। फ़ोन में जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज़बरदस्त आप लोगों को मिलती है। उसके साथ साथ इस फ़ोन में आप लोगों को एक बहुत ही फास्ट चार्जिंग वाला चार्जर मिलता है। 65 वाट का चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है विद 4350 mAh की बैटरी के साथ, यानी कि 4350 mAh की बैटरी आप लोगों को मिलती है और 65 वाट का फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन बन जाता है इस स्पेक्स के साथ। वहीं पर अगर देखा जाए तो प्राइस इसकी लगभग हो सकती है पैंतीस से छत्तीस हज़ार रुपये के बीच में ये फ़ोन आप लोगों को मिल सकता है, जो कि एक मुझे लगता है फ्लैगशिप, बजट फ्लैगशिप फ़ोन है आप लोगों के लिए। अगर आप एक ज़बरदस्त फ़ोन लेने को सोच रहे हैं जो कि वन प्लस एट को टक्कर दे सके, सैमसंग गैलेक्सी के वेरिएंट्स को टक्कर दे सके और साथ ही साथ आप लोगों के वन प्लस के सीरीज़ के फ़ोन्स को टक्कर दे सके, तो ये एक बजट फ़ोन है, बहुत ही ज़बरदस्त फ़ोन है। इस फ़ोन में आप लोगों को एक ज़बरदस्त प्रोसेसर मिल रहा है, उसके साथ साथ आप लोगों को इस फ़ोन में एक अच्छी कर्व डिस्प्ले मिल रही है, साथ ही साथ आप लोगों को ज़बरदस्त कैमरा परफॉर्मेंस और एक बैटरी मिल रही है। अब अगर देखें तो इस फ़ोन में आप लोगों को बैटरी जो है वो थोड़ी सी और ज़्यादा होना चाहिए था, लगभग 5000 के एम एच करीब बैटरी होना चाहिए था, जिससे कि आपको थोड़ी सी और इम्प्रूवमेंट मिलती और आप गेमिंग में थोड़ा और सा मज़ा पा पाते। लेकिन जब आप इसमें गेमिंग करते हैं तो आप लोगों को कोई लैग और इशू नहीं मिलता है। फ़ोन में ये चीज़ बहुत ही ज़बरदस्त मिलती है जो इसका प्रोसेसर है। उसके साथ साथ इसमें अगर देखा जाए तो बैटरी थोड़ी सी कम मिलती है, ये मुझे थोड़ा सा ऐसा लगा कि ये कौन हो सकता है। लेकिन अगर बात करें इसमें कैमरा परफॉर्मेंस की, तो कैमरा परफॉर्मेंस में लो लाइट में थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ नज़र आता है, लेकिन आप लोगों का जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो बहुत ही औसम मिलता है आप लोगों को। आप वीडियोस वगैरह जब बनाते हैं तो आप लोगों को बहुत ही औसम स्टेबलाइजेशन वगैरह मिलता है, तो आपको ये फ़ोन बहुत ही अच्छा मिल जाता है। आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको अब कौन सा फ़ोन लेना है। वैसे मेरी तरफ से ये तो ये एक बहुत ही अच्छा फ़ोन है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोगों को ये फ़ोन कैसा लगा, आप लोग क्या सोच रहे हैं इस फ़ोन के बारे में, लेना चाहते हैं या नहीं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye, take care and.